सब लोग सिर्फ यहीं चाहते हैं कि उनका भविष्य अच्छा हो। हर किसी ब्यक्ति की ये ख्वाइश होती है कि वो अपना पूरा जीवन किसी परिशानी के साथ खुसी-खुशी ब्यतीत कर सके। और ये बात तो सभी लोग जानते हैं कि हर कोई व्यक्ति ज्यादा से ज्यादा धन कमाने की इच्छा रखता है लेकिन ग्रहन छत्रों के चलते आपको परिशानियों का सामना भी करना पड़ सकता है इसलिए आज हम उन राश्यों के बारे में बताने जा रहे हैं जिन राश्य कौन कौन से हैं पहला धनुराशी धनुराशी वाले जातकों के लिए अगस्त का महीना परिशानी खड़ा कर सकता है व्यापारी लोगों को व्यापार में भारी घाटा उठाना पर सकता है इस घाटे से बचने के लिए आपको ये उपाय करने से फायदा मिल सकता है तथा ध करक राशी करक राशी वाले जातकों के लिए ये महीना तो उत्तम रहेगा और धन का लाब भी होगा लेकिन इस महीने की शुरुवात में खर्च के साथ साथ समस्या भी आ सकती है और आपको भारी परिशानियों का सामना भी करना पड़ सकता है इन परिशानियों से बचने के के लिए आपको उपाय करना होगा तो चलिए हम आपको बता दें कि ये दोनों राशी वाले लोग इन सब परिशानियों से बचने के लिए क्या उपाय कर सकते हैं और जो उपाय कर सकते हैं वो उपाय हैं हर हपते सो मुवार को शिव मंदिर में जाकर शिव लिंग पर दूद चढ़ान तथा ध्यान मुद्रा में बैठ कर भागवान शव्यु से प्रातना करें कि आपको जल्द आने वाली सभी समस्याओं से छुटकारा दिलाएं ऐसा करने से आपको आने 첫 समच्या आपके ऊपर है उसके उपर से भागवान शीव कि छुटकारा दिलाएंगे अगर आप भी बनना चाहते हैं एंकर और रिपोर्टर पीजियो एडिटर कैमरा मैं या पर स्क्रिप्ट राइडर तो हम इस संपस करें